Hello guys this is Taj from Design Time welcome back to our channel album formula तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप अपने खुद के फोल्डर्स को, खुद की फाइल्स को, खुद की PhDs को, खुद के PNG clip आर्ट्स को, खुद के मास्क को इस software के साथ कैसे ही अटैच कर सकते हैं, कैसे आप अपने फोल्डर्स को इस software में लोड कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। तो मैंने अपने कंप्यूटर में अपना software ओपन करके रखा है। तो यहाँ पे देखिए, मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, अगर मुझे इसमें अपने कोई भी फोल्डर्स को अटैच करना है तो इसमें काफ़ी ज़्यादा आसान तरीके से आप इसमें अपना फोल्डर्स को लोड कर सकते हैं। अगर जस्ट फॉर एग्जांपल कि मुझे मैं अभी फ़र्स्ट टाइम पे एल्बम बटन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मुझे अपनी फ़ोटोज़ लोड करनी है तो यहाँ पे आपको फ़ोटोज़ लोड करने के दो तरीके हैं और काफ़ी आसान तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप इस प्लस बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने फोल्डर को नेविगेट कर लेंगे। जस्ट फॉर एग्जांपल कि मैंने अभी यहाँ पे अपने जो फोल्डर मुझे यहाँ पे लोड करना है वो मैंने डेस्कटॉप में रखा हुआ है। डेस्कटॉप में मैंने रखा हुआ है album Formula डाटा नाम से। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे ढेर सारे फोल्डर्स दिए हुए हैं। अभी मुझे यहाँ पे सिर्फ अपनी फ़ोटोज़ को लोड करना है तो मैंने यहाँ पे एक टेस्ट इमेज नाम से एक फोल्डर बनाया हुआ है। जैसे ही मैंने इस फोल्डर को सिलेक्ट किया और ओके किया तो देखिए यहाँ पे ये फोल्डर लोड हो गया। अगर मुझे इस फोल्डर की सारी इमेज को यहाँ पे थंबनेल प्रीव्यू में देखना है तो बस मुझे इस चेक बॉक्स को एक बार चेक करना है। जैसे ही मैं इसे चेक करूंगा तो यहाँ पे मुझे सारी इमेजेस दिख जाएंगी। जितनी भी इमेजेस मैंने इसमें लोड की हुई हैं सारी दिख जाएंगी। और इन इमेजेस का जितना भी काउंट है, जितनी भी इमेज है यहाँ पे, जितने भी numbers numbers ऑफ Images हैं, वो सारी इमेजेस का नंबर यहाँ पे आपको दिखने लगेगा। जैसे देखिए मैंने इसमें अभी 88 इमेज को लोड किया है और यहाँ पे मुझे दिखा रहा है कि आपने यहाँ पे कितने फोल्डर्स लोड किए हुए हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक फोल्डर लोड किया है। चलिए मैं आपको दूसरा तरीका दिखाता हूँ जो कि काफ़ी आसान तरीका है इसमें आप अपने फोल्डर फोल्डर्स को लोड करने का। तो देखिए फिलहाल मैं इस फोल्डर को यहाँ से डिलीट करता हूँ। मैंने इस फोल्डर को सेलेक्ट किया और सीधे कीबोर्ड से डिलीट बटन दबा दिया तो ये फोल्डर यहाँ से हट गया। और मैं यहाँ पे थोड़ा सा एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ और वापस से मैं उस फोल्डर को ओपन करता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे डेस्कटॉप के अंदर album Formula नाम से एक फोल्डर बना के रखा हुआ है जिसके अंदर मैंने एक टेक्स्ट जिसके अंदर मैंने एक टेस्ट इमेज नाम से फोल्डर बनाया हुआ है। मुझे ये इमेज यहाँ पे लोड करना है तो मैंने इस इमेज को ओपन किया और इसको मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया। इस वाले पूरे पार्ट को मैंने यहाँ से राइट क्लिक करके कॉपी कर लिया और मैंने अपने software में गया, मैं software ओपन किया अपना और मुझे यहाँ पे अपने इस फोल्डर को लोड करना है तो मैंने इसे सेलेक्ट यहाँ पे आके क्लिक किया और कंट्रोल वी दबा दिया। तो देखिए वो जो फोल्डर था वो यहाँ पे लोड हो गया है। इस तरीके से भी आप इस software में फोल्डर लोड कर सकते हैं। तो आइए हम थोड़े और फोल्डर्स लोड करके देखते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल कि अगर मुझे यहाँ पे टेम्पलेट्स लोड करना है तो मैं यहाँ पे टेम्पलेट कैटेगरी में जाऊंगा और यहाँ पे मुझे टेम्पलेट लोड करना है। तो मैंने यहाँ से टेम्पलेट का फोल्डर सेलेक्ट किया। मुझे मैंने ये टेम्पलेट यहाँ पे रखा हुआ है, ये टेम्पलेट का फोल्डर है, मैंने टेम्पलेट के फोल्डर पे डबल क्लिक किया और मैं यहाँ से ये एरिया मैंने पूरा इसको कॉपी कर लिया और इसको कॉपी करने के बाद मैं अपने software में गया और यहाँ पे कंट्रोल वी कर दिया। तो देखिए टेम्पलेट का जो फोल्डर था वो यहाँ पे लोड हो गया है। जैसे ही मैं इस टेम्पलेट बटन पे क्लिक करूंगा तो मुझे देखिए यहाँ पे सारी टेम्पलेट जो मैंने लोड की थी वो सारी टेम्पलेट्स यहाँ पे मुझे शो होने लग गई। तो ये और ढेर सारी चीज़ें हम इसमें लोड करके देखते हैं कि और कितने क्या क्या चीज़ें हम इसमें लोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा है बैकग्राउंड लोड करना है तो आपको बैकग्राउंड कैटेगरी में जाना है और यहाँ से आप अपना बैकग्राउंड का फोल्डर चूज़ कर लीजिए कि आपको कौन सा बैकग्राउंड का फोल्डर वहाँ पे लोड करना है। बस बस मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड के फोल्डर पे डबल क्लिक करके बैकग्राउंड फोल्डर को ओपन किया और यहाँ से मैंने इसका पूरा ये यूआरएल कॉपी कर लिया। मैंने राइट क्लिक किया, यहाँ से कॉपी किया। आप कंट्रोल सी करके भी कॉपी कर सकते हैं। और मैंने software में और मैंने software ओपन किया और यहाँ पे कंट्रोल वी कर दिया। और जैसे ही मैंने कंट्रोल वी किया है तो देखिए ये यहाँ पे लोड हो गया है। इस तरीके से आप आसानी से अपने फोल्डर्स को इस software के साथ अटैच कर सकते हैं। और आइए देखते हैं हम इसमें अपने सब फोल्डर्स को कैसे लोड कर सकते हैं। जैसे जस्ट फॉर एग्जांपल ये देखिए यहाँ पे मैंने इफेक्ट पे क्लिक किया और इफेक्ट में यहाँ पे देखिए ओवरले, ओवरले पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए ढेर सारे फोल्डर्स लोड हैं। मैं फिलहाल इन सारे फोल्डर्स को सेलेक्ट करता हूँ और कीबोर्ड से डिलीट बटन दबा देता हूँ। और मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे सारा का सारा फोल्डर्स मैं ओवरले में जितने भी फोल्डर्स होते हैं बबल्स के, लाइट लिक के, रैन के, फायर के, जितने भी बुके के, जितने भी फोल्डर्स होते हैं वो सारे फोल्डर्स मैं एक साथ इसमें अपलोड करना चाहता हूँ। तो उसके लिए मुझे करना है राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऐड सब फोल्डर का एक ऑप्शन दिख रहा है। जैसे ही मैं ऐड सब फोल्डर पे बटन पे क्लिक करूंगा तो मुझे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप क्या लोड करना चाहते हैं, कौन सा फोल्डर लोड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ओवरले नाम से एक फोल्डर बनाया हुआ है जिसके अंदर ढेर सारे फोल्डर्स दिख रहे हैं। मुझे ये सारे फोल्डर्स एक ही बार में यहाँ पे लोड करना है तो मैंने यहाँ पे ओवरले वाले फोल्डर को सिलेक्ट किया और इसे ओके कर दिया। जैसे मैंने ओके किया तो देखिए यहाँ पे ढेर सारे फोल्डर्स एक साथ लोड हो गए हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल कि अगर मैं इस फोल्डर को चेक करूंगा तो इस फोल्डर में जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखने लग जाएंगी। मैं फिलहाल इसे अनचेक करके बुके वाले फोल्डर को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे देखिए ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे मुझे दिखने लग गई। सारी बुके की जो प्रीव्यू था वो मुझे यहाँ पे दिखने लग गया प्रीव्यू पैनल पे। इस तरीके से आप अपने ढेर सारे फोल्डर्स को भी एक बार में एक क्लिक में यहाँ पे लोड कर सकते हैं। फिर वो चाहे वेडिंग की, आपने अगर वेडिंग का फोटोग्राफ क्लिक किया हुआ है उसमें ढेर सारे फोल्डर्स आपने बनाए हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट कैमरे के फोल्डर्स बनाए हुए हैं, तो उसे भी आप एक ही बार में इस software के साथ अटैच कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक करिए और और इसे अपने सारे फोटोग्राफर फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए ताकि ताकि वो भी ये software का यूज़ कर पाएँ और अपने काम को काफ़ी आसान बना पाएँ। Thank you for watching.